Hi guys, I am Sushileswari Bhartii and welcome back to my channel. और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ trolley bags, luggage bag share करूंगी। इसमें से दो जो आप देख रहे हैं ये तो है जो hardshell के जो बैग्स आते हैं वो हैं, जैसा कि आप ये दोनों देख रहे हैं। इसका मटेरियल जो है ये polypropylene का है। जी हाँ, आजकल जो ज़्यादातर बैग्स आते हैं वो इसी मटेरियल में आते हैं जो कि काफ़ी अच्छे हैं। और ये बैग जो है इस टाइप के कार्टन में पैक होके आया था, बिल्कुल अलग-अलग। It means कि मेरे पास ऐसे तीन कार्टन आए थे जिसमें से मैं आपके साथ एक शेयर कर रही हूँ। और पहला जो बैग आप ये देख रहे हैं ये Safari का है। ये फैब्रिक बैग है जिसका कि मटेरियल पॉलिस्टर है और इसका जो साइज़ है वो 22 इंचेस है। जी हाँ, और अगर मैं सेंटीमीटर्स में बोलूँ तो आप इसको 55 टू 57 सेंटीमीटर्स बोल सकते हैं। इस पे पाँच साल की वारंटी है और ये एक trolley bag है जैसा कि आप देख रहे हैं। इसमें जो है ये नंबर लॉक सिस्टम है इसमें, और इसके जो जिप की क्वालिटी है, जो मटेरियल है उसके बारे में मैं बहुत अच्छे से आपको आगे बताऊंगी। और अब जो ये बैग आप देख रहे हैं ये भी Safari brand की ही है और ये जो है 30 इंची का साइज़ है इसका। अगर मैं सेंटीमीटर्स में आपको बताऊं तो इसका जो सेंटीमीटर में साइज़ है वो 75 सेंटीमीटर्स है और ये भी एक trolley bag है और इसके बारे में भी पूरे डिटेल में मैं आपको आगे बताऊंगी। ये काफ़ी बड़ा luggage bag है और ये हार्ड साइडेड जो luggage bag आता है वो है और इसमें 360 डिग्री आपका जो व्हील है उसका फीचर है, यानी कि आपको चारों तरीके से, चारों तरफ से ये व्हील घूमते हैं, जिसका बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा है। और मैं ऐसे ही बैग भी प्रेफर करती हूँ अगर आपको कोई टूर में या ट्रैवल में जाना है तो इसके बारे में भी मैं डिटेल में आपको बताऊंगी। आप ये जो बैग अभी फ़िलहाल देख रहे हैं इसको मैंने ओपन किया हुआ है और इसके अंदर इस टाइप का आपको बेल्ट मिलेगा और इसके अंदर का भी जो फैब्रिक है वो काफ़ी अच्छा है जैसा कि आप देख रहे हैं। और इसमें आपको जो ये मटेरियल दिया गया है ये भी काफ़ी अच्छा, आप इसको कह सकते हैं कि ज़िप हो चाहे फैब्रिक हो, सब कुछ है। और ये जो है पूरा एक अलग से कंपार्टमेंट है जो पूरा ज़िप से बंद किया गया है। आप इसमें कोई भी चीज़ रख सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए आप कहीं टूर में जा रहे हैं तो इसमें आप जूते चप्पल वगैरह भी पैक करके इसकी ज़िप को आप लॉक कर सकते हैं ताकि आपके कपड़ों में वो टच वगैरह ना करे।
और ये जो बैग है, इसका जो मटेरियल है वो polypropylene है। जी हाँ, ये बहुत ही अच्छा सा एक आप कह सकते हैं मटेरियल है जिसके आजकल बहुत ज़्यादा और डिमांड है। और ये जो हैंडल भी है ये काफ़ी सॉफ्ट मटेरियल में है। और ये जो प्राइस टैग आप देख रहे हैं ट्वेल्व थाउजेंड समथिंग का है, लेकिन ऐसा नहीं है कि मैंने इस प्राइस पे इसको लिया है। एक्यूरेट प्राइस का मैं आपको नहीं बता सकती क्योंकि प्राइस हमेशा चेंज होते हैं, लेकिन ऑनलाइन आप कभी भी लेंगे तो आपको fifty to sixty percent discount easily मिल जाएगा, तो आप देख सकते हैं। जो भी प्रोडक्ट्स मैंने परचेज़ किए हैं उसके लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहाँ से चेक कर सकते हैं। और ये जो मटेरियल आप देख रहे हैं ये ऐसा नहीं है कि जैसे पहले के suitcase आते थे बहुत ही हार्ड मटेरियल में, उस टाइप का ये हार्ड मटेरियल नहीं है। और इसको आप हल्का सा पुश भी करेंगे तो ये दबता है, क्योंकि ये बहुत ही कोई मोटा थिक सा मटेरियल नहीं है, तो इसके लिए आपको डरने की ज़रूरत नहीं है।
एक्चुअली ये जो polypropylene मटेरियल है ये अपने फ्लेक्सिबिलिटी और ड्यूरेबिलिटी के लिए ही जानी जाती है। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि दबाने से दब जा रहा है अपने वीकनेस की वजह से, तो ऐसा नहीं है। इस टाइप का ये मटेरियल है, ये फ्लेक्सिबल है, इसलिए इसका ये फीचर ही है। और इस टाइप का जो लगेज होता है वो इंटरनेशनल फ़्लाइट के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि इसमें बाहर कोई ज़िप नहीं है, तो इसमें आप जो भी सामान रखेंगे वो पूरी तरीके से पैक हो जाएगा।
तो सेफ्टी पर्पस के हिसाब से इस टाइप के बैग्स मैं ज़्यादा प्रेफर करती हूँ, ख़ास तौर से फ़्लाइट्स पे, तो वो आप खुद देख सकते हैं अपनी नीड के अकॉर्डिंग।
और कई लोगों का ऐसा मानना है कि polypropylene जो होता है वो पॉलीकार्बोनेट से ज़्यादा अच्छा मटेरियल होता है। और ये LUGGAGE BAG जो है, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था, ये पॉलिस्टर मटेरियल का है, यानी कि ये फैब्रिक का बैग है। और जैसा कि आप ये देख रहे हैं, इसमें पूरा चारों तरफ 360 डिग्री रोटेट करने वाला व्हील भी लगा हुआ है।
और इसमें ज़िप की भी जो क्वालिटी है, क्योंकि अब brand ही Safari है तो जाहिर सी बात है अच्छी ही होगी। जैसा कि आप इसमें स्पेस देख रहे हैं, इसके अंदर की भी मटेरियल काफ़ी अच्छी है। और ये जो है आप इसको नंबर सिस्टम से लॉक कर सकते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। और इसमें एक खासियत ये है कि इसमें जो ज़िप दिए गए हैं उसको आप साइज़ को बढ़ाने के लिए एक्सपेंड भी कर सकते हैं। तो आपको कुछ छोटा-मोटा जो सामान होता है जो आपको साथ में कैरी करना होता है तो उस ज़िप में आप रख सकते हैं। इस बैग को लोग ज़्यादातर जो है प्लेन पे CABINBAG की तरह यूज़ कर सकते हैं, उसके लिए ये बेस्ट है क्योंकि इसका साइज़ भी बहुत ही कुछ बड़ा नहीं है। जैसा मैंने पहले ही बताया था 22 इंची इसका साइज़ है।
क्योंकि इसमें बाहर में ज़िप लगा हुआ है तो ये आपके लिए आरामदायक भी है कि आप छोटे-मोटे जो भी सामान होते हैं, जैसे दवाइयाँ हुई, चाहे कोई भी चीज़, वो आप बाहर रख सकते हैं और बिना पूरा लॉक खोले, suitcase खोले आप वो निकाल भी सकते हैं। सारे लोग जिसमें बाहर में ज़िप होता है और वो लॉक नहीं हो सकता है, वैसे LUGGAGE BAG को प्रेफर नहीं करते हैं किसी इंटरनेशनल फ़्लाइट पे, क्योंकि वो सेफ़ नहीं होता, बाहर का ज़िप खुला हुआ होता है तो उसमें कोई भी कुछ रख सकता है, तो ये एक इसका निगेटिव पॉइंट है।
इस टाइप का जो छोटा LUGGAGE होता है वो आपके छोटे मोटे कुछ कम दिन के लिए जो टूर्स होते हैं उसके लिए बेस्ट है। और जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि इसकी क्वालिटी मुझे अच्छी लगी, क्योंकि ये फैब्रिक की है तो ये वाटरप्रूफ नहीं है, इस पर थोड़ा बहुत भी अगर पानी पड़ेगा तो ये एब्जॉर्व करेगा। दूसरी चीज़ जो है, जो मुझे ऐसा लगा कि इसका जो मटेरियल है, क्योंकि ये पॉलिस्टर है और कपड़े का है, तो जाहिर सी बात है कि थोड़ा आपको मेंटेन भी करना पड़ेगा क्योंकि ये गंदा ज़्यादा होता है। तो कुछ अपने फ़ायदे और नुकसान हर एक चीज़ के होते हैं, तो जैसा कि इसमें भी है।
एक्चुअली जितने बैग्स आप देख रहे हैं इसके अलावा भी इतने ही साइज़ के मैंने तीन चार बैग्स और भी ऑर्डर किए हुए हैं, क्योंकि हमारी अभी नीड है, कुछ लॉन्ग टूर पे जाना है, इसके लिए ये परचेजिंग की है। तो वो बैग्स भी मेरे पास जैसे ही आएंगे, सारे के सारे trolley bags ही हैं, सब अलग-अलग साइजेस हैं, तो वो भी मैं शेयर कर दूंगी अगर मुझे खुद क्वालिटी अच्छी लगी तो। और सारे ही प्रोडक्ट्स के links मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, जो ऑर्डर भी किया है अगर मैं उसका वीडियो नहीं बना पाई तो उसके links भी मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप चेक कर सकते हैं। ऑनलाइन आपको अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो मैंने पूरे डिटेल में अपना एक्सपीरियंस जो भी था वो शेयर कर दिया इन LUGGAGE BAGS का। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा मेरे चैनल को। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।